ज्योग्राफी में सबसे ज़्यादा मुश्किल क्या लगता है? राइट, लोकेशंस याद रखना। तो जब भी हम ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो उसमें बहुत पॉसिबिलिटी है कि आपसे एग्ज़ाम में मैप बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाए। ऐसे लोकेशंस जो करंट में रेलेवेंट है, जो न्यूज़ में बनी हुई है, उनके अलावा भी ज्योग्राफी से स्टैटिक पोर्शन से भी कई बार मैप बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चाहे हम बात कर लें यूपीएससी प्रीलिम्स की, चाहे मेंस की, चाहे स्टेट पीसीएस प्रीलिम्स या मेंस की हम बात करें, तो बहुत बार ज्योग्राफी में डायरेक्टली मैप बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन मैप्स जो है उसको पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप एटलस से पढ़ें। एटलस क्या होता है? एटलस एक ऐसी बुक होती है जिसमें आपको मैप्स दिए जाते हैं डिफरेंट रीजन के, वर्ल्ड के, इंडिया के या आपके स्टेट का अगर आप ले तो स्टेट वाइज भी आपको मैप मिल जाते हैं। तो ये मैप्स आपको हेल्प करते हैं और आपकी बहुत ज़्यादा तैयारी जो है उसको आसान बनाते हैं। आज जिसकी बात करने वाले हैं हम लोग वो है ऑक्सफोर्ड का स्टूडेंट एटलस। अब ये स्टूडेंट एटलस जो है ये क्यों लेके बैठे हूँ मैं, क्या खास बात है इसमें? मार्केट में तो बहुत सारे एटलस अवेलेबल है, यही क्यों? पहली चीज़ ये जो है ये इस एटलस सीरीज़ का लेटेस्ट एडिशन है जो कि ये फोर्थ एडिशन, और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए ही डिज़ाइन किया गया है। इस एटलस में आपको पोस्ट साइज मैप भी मिलता है इंडिया का पॉलिटिकल और वर्ल्ड का भी पॉलिटिकल, जो कि अभी इसमें नहीं है, ठीक है। तो ये जो है ये आपको देता है ये चीज़। उसके अलावा कवर पे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर अगर आप इनकी ऑक्सफोर्ड की एरियल ऐप डाउनलोड करते हैं तो आप उसको स्कैन करके एडिशनल एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, रेफरेंसिंग मैप देख सकते हैं, लर्निंग रिसोर्सेज और बहुत सारी चीज़ें इसमें अवेलेबल है। और इसकी टैबलेट मतलब आप अपने टैबलेट या मोबाइल फ़ोन पर ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। सेकेंड चीज़ क्या है कि यहाँ पर अब क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए ही बनाया गया है तो इसमें आपको मिलते हैं 270, ठीक है, 270 प्लस मैप बेस्ड क्वेश्चंस। तो मैप बेस्ड क्वेश्चन जो है वो किस पैटर्न पे होंगे? वो होंगे यूपीएससी के पैटर्न पे। जिस तरीके के क्वेश्चन यूपीएससी में पूछे जाते हैं उस पैटर्न पर इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं। स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन जो है उसके लिए भी ये रेलेवेंट है, उसमें भी आपके बहुत काम आएगा जहां पर वर्ल्ड या इंडिया की बात की जा रही है, ठीक है। और आंसर्स जो है वो एरियल ऐप में प्रोवाइड किया गया है। लेटेस्ट सोशियो इकोनॉमिक मैप्स और डेटा जो है यूज़ किया गया है, 2011 से लेकर 18 तक का डेटा जो है इसमें यूज़ किया गया है।
और सारे टॉपिक्स, टॉपिकल थीम्स जो है जैसे बायोस्फीयर रिजर्व, जैसे wetlands, power projects, play, space exploration जो उस समय तक हुआ है, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें दी है, जो कि हो सकता है कि दो तीन पिछले दो या तीन सालों का आपको इसमें ना मिले, ठीक है, ये भी हो सकता है। और इंक्लूड करता है ये बारह मैप जो इंडियन क्लाइमेट पे है, बीस मैप जो कि एग्रीकल्चर पर है, आठ मैप आपको मिलेंगे एनवायरमेंटल कंसर्न्स पर, और ट्वेंटी फोर मैप्स मिलते हैं history of Indian subcontinent. History of Indian subcontinent मतलब हिस्ट्री में भी ये आपके काफ़ी काम आने वाला है, सिर्फ ज्योग्राफी में काम नहीं आएगा। तो एक बार इसके अंदर थोड़ा सा झांक कर अगर हम लोग देखें तो स्टार्टिंग में जो है आपको बेसिक ज्योग्राफी समझाने की कोशिश की गई है। क्या दिया गया है, ये exploring earth and universe type के टॉपिक दिए गए हैं, और ये जो है इस तरीके से मैप भी दिए गए हैं और बहुत सारे मैप दिए हैं, ठीक है, चिंता वाली बात नहीं है। अभी आप बोलोगे कि मेंस में कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो मेंस में डायरेक्टली फ्लड्स पे क्वेश्चन आ सकते हैं या लैंडस्लाइड्स पर तो आते हैं, जो I guess उसमें नहीं दिया होगा, लेकिन फिर भी इस तरीके की चीज़ें जो एनवायरमेंटल कंसर्न्स वगैरह है, सारी चीज़ें दी है। बायोस्फीयर रिजर्व जो है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिलती है। इनफैक्ट जो क्वेश्चन है ये खैर ये फ्लैग वगैरह तो नहीं आता है, लेकिन कुछ कुछ जो डेटा है ज्योग्राफी से रिलेटेड जो आपको काम आएगा वो तो दिया ही गया है। और इस तरीके के क्वेश्चन आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन जो है वो भी दिए गए हैं, जो कि आगे वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे और किस टाइप के क्वेश्चन इसमें प्रोवाइड किए गए। चलिए चलते हैं हम लोग वीडियो के सेकेंड पार्ट की तरफ और देखते हैं कि इस एटलस में क्या-क्या खास चीज़ें हैं। उसके पहले एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, इसको अमेज़ॉन पे 4.6 की रेटिंग मिली है, वो भी 18,000 से ज़्यादा रिव्यूज़ के बाद, जो कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। जब कोई प्रोडक्ट बिकता है और बहुत ज़्यादा बिकता है तो लोग जब बहुत ज़्यादा खरीदते हैं तो उसमें रेटिंग फ्लक्चुएट होने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है। तो इसको काफ़ी अच्छी रेटिंग मिली है 4.6 की, तो आप इसके साथ जा सकते हैं। परचेज लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में प्रोवाइड कर दूंगी। चलिए देखते हैं हम लोग क्या है इसके अंदर। तो ये है हमारा Oxford student atlas for India fourth edition, और ये स्पेशली बनाया गया है फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। यहाँ पर दिया गया है जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अब इसके अंदर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर आपको दिया गया है इंडेक्स या जो इसके अंदर कंटेंट है उसके बारे में दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे अलग-अलग जो चीज़ें हैं अलग-अलग थीम के बेसिस पर वो क्लासीफाई की गई है, जिसमें यहाँ पर इंडियन स्टेट्स है, यहाँ पर इंडिया थीमेटिक जो है वो दिया गया है, जिसमें रेलवे, पॉपुलेशन, रिलीजन, लैंग्वेज वगैरह सब कुछ दिया है। इनफैक्ट ये रिलीजन लैंग्वेज जो है ना यूपीएससी के मेंस में भी पूछा जाता है इससे क्वेश्चन, तो बहुत ही रेलेवेंट टॉपिक्स होते हैं मैप से सारे।
फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग अलग कॉन्टिनेंट्स का दिया हुआ है मैप। यहाँ वर्ल्ड में वर्ल्ड पॉलिटिकल, फिजिकल और जो जो चीज़ें ज़रूरी है वो दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बेसिक ज्योग्राफी जो है उसको समझाने की कोशिश की गई है और ये थोड़ा बहुत दिया गया है, ठीक है। और यहाँ से फिर आपको मिलता है कंटूर्स और लैंडफॉर्म्स के बारे में इंफॉर्मेशन और यहाँ शुरू हो जाता है हमारा इंडिया का मैप। तो यहाँ पर फिज़िकल मैप दिया गया है और ये है आपका पॉलिटिकल मैप। और क्योंकि अभी 2018 तक का डेटा है इसमें, तो जो न्यूली फॉर्म स्टेट्स हैं उनकी बाउंड्रीज भी दी गई है और वैसे ही दी गई है जैसी इंडियन गवर्नमेंट ने जिसको मान्यता दी है, ठीक है। तो ये रीजन वाइज दिया गया है। और टोटल पेजेस की अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारे पेज है यार इसमें, 160 पेज है, ठीक है, 160 पेजेस आपको इसमें मिलते हैं। और इस तरीके से कहीं छोटे कहीं बड़े मैप दिए गए हैं, जहाँ जहाँ जैसी जैसी रिक्वायरमेंट है इसमें दिया गया है। और जो मिस्टेक्स है कहीं कहीं पर स्केल की वजह से हो जाता है, ठीक है, लेकिन हमको स्केल से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है फॉर एग्ज़ाम, ठीक, क्योंकि मेन तो ये है कि हमारे पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, सही होनी चाहिए, स्केल से बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है अगर स्केलिंग थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो भी तो। ये इस तरीके से वर्ल्ड का पॉलिटिकल और सारे जो चीज़ें हैं वर्ल्ड मैप के बारे में वो भी दिया है। यहाँ पर ये मैप वाला पोर्शन ख़त्म हो जाता है पेज नंबर 122 पर। फिर इसके बाद यहाँ पर ये फ्लैग्स वगैरह दिए हैं, अगर आपको इंटरेस्ट है इसमें तो आप इसको पढ़ सकते हैं, बाकी मुझे नहीं लगता कि कोई पढ़ने वाला है इसको। सो मूविंग ऑन, और यहाँ पर आप देखते हैं क्वेश्चंस जो यूपीएससी में जिस तरीके के क्वेश्चन, ऑल्दो ये पैटर्न जो है थोड़ा चेंज हो चुका है अभी, लेकिन फिर भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। मैप भले ना दिए जाए लेकिन डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ज्योग्राफी से, और मैप बेस्ड क्वेश्चन जो है वो काफ़ी पूछे जाते हैं, तो आपकी एक अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। और ऐसा नहीं है कि आप एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो सिर्फ वही बनेगा, आप उससे रिलेटेड या उस तरीके के और भी क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप लोग टोटल यहाँ पर ये वाले में 66 क्वेश्चन दिए हैं, टोटल 270 प्लस क्वेश्चन प्रोवाइड किए गए हैं। अभी प्राइस की बात करें तो थ्री फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन I guess ये आपको तीन सौ तीन रुपये में लगभग मिल जाएगा अमेज़ोन पर। फ्लिपकार्ट का मुझे आइडिया नहीं है, वो भी मैं आपको बता दूँगी। सो दिस इज़ इट, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.